भाई व्रत में तो आपने बहुत सारी रेसिपीज़ ट्राई की होगी, लेकिन आज की जो रेसिपी है ना ना तो इसका वीडियो आपको कहीं मिलने वाला है और ना ही आज से पहले कभी आपने इसे खाई होगी। बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही यूनिक और इंटरेस्टिंग रेसिपी है और साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो आप इसे किसी व्रत में बनाइए या फिर बिना व्रत के कैसे भी खाइए, बहुत ही गज़ब की लगती है, टेस्ट में बेहद शानदार है। तो ये क्या है आप समझ सकते हैं क्या है? नहीं तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। तो ये जो सिंघाड़ा होता है ना, हमारे यहाँ क्या होता है, जो सिंघाड़ा होता है उसका जो आटा है वो मार्केट से नहीं लाया जाता है क्योंकि वो किसी को पसंद नहीं होता है। और स्पेशली व्रत के लिए तो सिंघाड़े का आटा हमारे घर में ही तैयार किया जाता है, हम लोग खुद से उसको करते हैं। तो उसके लिए आपको सिंघाड़ा मार्केट से लाना पड़ेगा और उसे क्या होगा, अच्छे से पानी से धुल कर एक दिन के लिए धूप में सुखा लीजिए और फिर उसको जब आप कूट कर उसका जो आटा बनाते हैं ना, चालने के बाद जो ये चालन बचता है ना, एकदम चूरे के फॉर्म में होता है, जैसे सूजी होती है ना, रवा आप जानते हैं, उससे थोड़े से इसके दाने बड़े होते हैं। तो जो सिंघाड़े का आटा है वो तो इस्तेमाल हो जाता है व्रत में, लेकिन ये जो बचा हुआ होता है ना, इसे लास्ट में क्या करते हैं भाई, पीसते पीसते तो इंसान थक जाता है, फिर लास्ट में इसका कोई यूज़ नहीं रह जाता है। तो क्या करते हैं, या तो फिर से आप इसको मिक्सी के जार में डालकर पीसिए, फिर इसका आटा तैयार कीजिए, और नहीं तो क्या कीजिएगा, लास्ट का ये बचा हुआ जो सिंघाड़े का चूरन बोल सकते हैं या फिर कुटा हुआ सिंघाड़ा या फिर सिंघाड़े की दलिया, तो एक तरीके से ये सिंघाड़े की दलिया बोल सकते हैं। तो इसे क्या करना है, कढ़ाई में डालिए एक बड़े चम्मच देसी घी और इसको डालकर बढ़िया से लो फ्लेम पर भूनिएगा तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। और जैसे जैसे ये भुनेगा ना, इसकी जो खुशबू है वो आपके सारे घर में फैल जाएगी, क्योंकि सिंघाड़े का आटा जब आप भूनते होंगे तो आपको पता होगा कि उसकी जो खुशबू होती है ना, वो बहुत ही अच्छी आती है। तो इस तरीके से देख सकते हैं ना। और एक तरीका मैं आपको और बताती हूँ कि जो सिंघाड़े को आप कूटिएगा ना, उसको हल्का सा दरदरा ही रखिएगा, चाल लीजिएगा, चालने के बाद इस फॉर्म में आ जाएगा तो फिर आप इसका बना सकते हैं। तो आज मैं बना रही हूँ singhare ki kheer. अब आप सोच रहे होंगे ये किस टाइप की खीर है, भाई एक बार आप बनाकर तो देखिएगा। तो ये काफ़ी अच्छे से भून चुके हैं, कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब यहाँ पर मैंने हाफ लीटर से थोड़ा ज़्यादा ही दूध इस्तेमाल किया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी ऐड कर देते हैं, आप जितना मीठा कम या ज़्यादा पसंद करते हो उस हिसाब से ऐड कीजिएगा। और इसे हमें धीमी आंच पर ही पकाना होता है क्योंकि इसको पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि इसके जो टुकड़े हैं ना वो सूजी से थोड़े से बड़े होते हैं। तो देखिए अब इसे इस तरीके से हम चलाते रहेंगे ताकि ये पैन में या कढ़ाई में चिपके नहीं। और navratri के व्रत में तो बहुत ही बेस्ट रेसिपी है, एक बार आप इसे खा लेंगे ना तो इतनी ज़्यादा आपको पसंद आएगी ना, आप खुद सोचेंगे काश ये पहले पता होता। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और हमारे यहाँ क्या है, सिंघाड़े का आटा ही इस्तेमाल होता है, तो सिंघाड़ा घर में तो अक्सर ही मेरे घर में लाया ही जाता है और उसको कूट कर फिर उसका आटा बनाया जाता है, क्योंकि मार्केट का आटा हमारे यहाँ इस्तेमाल बिल्कुल नहीं होता है।
तो ये देखिए, इसको मैंने टोटल सात मिनट पकाया है धीमी आंच पर और इसकी जो कंसिस्टेंसी है पहले से काफ़ी थिक हो गई है और ये अच्छे से कुक हो चुका है, कच्चा बिल्कुल भी नहीं है। और देख सकते हैं ना, अभी कितना ज़्यादा क्रीमी लग रहा है, एकदम गाढ़ा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसमें कोई मेहनत आपको अलग से नहीं करनी है और बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। वैसे आप व्रत की और भी सिंघाड़े की रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बहुत तरीके की अपलोड है, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ हमने ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल किया है, काजू बादाम और पिस्ता लिया हुआ है, पिस्ता हम बाद में ऐड करेंगे, काजू बादाम हमने अभी डाल दिया है। आप इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, जो भी आपको पसंद हो और जो नहीं पसंद हो उसको आप स्किप कर सकते हैं। तो इसे भी डालने के बाद बस एक मिनट पकाएंगे, फिर गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, क्योंकि जब ये ठंडा हो जाता है ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, तो इसीलिए इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा करने की गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। तो चलिए अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे हल्का सा ठंडा करते हैं, फिर इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो सिंघाड़े की और भी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल पर आप विज़िट कर सकते हैं। सिंघाड़े की कढ़ी, सिंघाड़े की पकौड़ी, सिंघाड़े का चीला, मतलब बहुत सारी रेसिपीज़ अपलोड है हमारे चैनल पर, तो आप चाहें तो देख सकते हैं। अगर आप व्रत में सिंघाड़ा खाते हैं, आपको पसंद है तो फिर रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो बस अब लास्ट में पिस्ते की गार्निशिंग कर देते हैं, जो कि लुक देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ये वाली रेसिपी सच में आप खाएंगे ना तो मज़ा ही आ जाएगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है, उतनी ही ये हेल्दी है, बनाने में तो बेहद आसान है। तो लग रही है ना बहुत ही गजब की, तो ट्राई कीजिएगा, फीडबैक शेयर करना मत भूलिएगा। और आप लोगों में navratri आप में क्या-क्या लोग आप बनाते हैं कमेंट करके बताइएगा। और ये रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी होगी तो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। व्रत की और भी रेसिपीज़ हमारे चैनल पर अपलोड है। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।